Hello friends, Foodie Tech channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं दोस्तों Redmi Note 9 Pro के बारे में। दोस्तों अभी तक आपने Foodie Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे एक रेड बॉक्स आ जाएगा, उसको क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा। और उसी के साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए दोस्तों हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए दोस्तों अनबॉक्सिंग शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं Redmi Note 9 Pro का बॉक्स और यहाँ पर एक सिंपल सा टॉप साइड पर एम आई का लोगो बॉक्स के ऊपर। इसी तरह से बॉक्स के राइट साइड और लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों रेडमी का लोगो और उसी के साथ बॉक्स के फ्रंट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा Redmi Note 9 Pro का ब्रांडिंग लोगो नेम और उसके साथ सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B RAM के साथ आप ये आपको सेट देखने को मिल जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं, आपका बिना टाइम वेस्ट करेंगे। बॉक्स ओपन करने के बाद दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा एक सिम रिजेक्टर पिन और इसी के साथ आपको मिल जाएगा नॉर्मल सा यूज़र मैनुअल, यूज़र गाइड, आप इसको देखकर आराम से पढ़ सकते हैं। उसी के साथ मिल जाएगा आपको एक ब्लैक केस, यहाँ पर देख सकते हैं बैक कवर भी इसको कहा जाता है, सॉफ्ट और स्मूथ। यहाँ पर एक बैक केस भी आपको दिया हुआ है।
ये रहा दोस्तों Redmi Note 9 Pro mobile phone. हम इसके बाद में बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं बॉक्स में कुछ इसके एक्सेसरीज के बारे में। सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर और उसी के साथ आपको मिल जाएगा USB A to USB C type cable. चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं फ़ोन की। फ़ोन की अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो बैक साइड में देख सकते हैं ब्लू कलर शेनिंग और फिनिशिंग के साथ आपको देखने को मिल जाएगा और उसी के साथ गोरिल्ला ग्लास 5 में भी आपको देखने को मिल जाएगा। और इसकी वेट की बात करेंगे तो 209 ग्राम इसका वेट है दोस्तों और इसका प्लास्टिक फ्रेम में ये बना हुआ है दोस्तों। और फ्रंट साइड में आपको भी देखने को मिल जाएगा गोरिल्ला ग्लास 5 में दोस्तों। यहाँ पर फ़ोन के राइट साइड में देखेंगे तो फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा, बैक साइड में नहीं है। और उसी के ठीक ऊपर साइड में वॉल्यूम रखकर अप एंड डाउन भी आपको देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ यहाँ पर नीचे से में देख सकते हो दोस्तों 3.5 point five M M audio jack है और उसी के साथ चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर गैलरी भी आपको देखने को मिल जाएगा। और फ़ोन के अगर राइट साइड में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर इस सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। दो सिम आप यहाँ पर लगा सकते हो, एक एसडी कार्ड भी आप इसमें लगा सकते हैं दोस्तों। और टॉप साइड में देख सकते हैं आपको सेकेंडरी माइक देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगर हम डिस्प्ले की बात करेंगे तो six point six seven inches इसका डिस्प्ले है दोस्तों। और यहाँ पर फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा, 16 मेगापिक्सल आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा। और बैक कैमरा देखने को मिल जाएगा दोस्तों, 48 मेगापिक्सल कैमरा आपको बैक साइड में आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों।
इस मोबाइल के प्रोसेसर की अगर बात करेंगे तो दोस्तों आपको स्नैपड्रैगन 720G आपको प्रोसेसर मिल जाएगा और इसी के साथ ये सिक्स जी बी रैम और इसी के साथ one twenty eight G B storage आपको इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगी। और इसके साथ ये बैटरी कैपेसिटी की अगर बात करेंगे तो five twenty M A H battery है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया बैटरी है और इसी के साथ ओ एस एमरेट टेन पे ये चलता है दोस्तों। चलिए दोस्तों इस फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। ऑन कर लेने के बाद ये टच में परफॉर्मेंस कैसा है, टच की स्पीड कितनी है, इसको हम देख लेते हैं दोस्तों। ऑन करने के बाद इस तरह से आपको पेज ओपन हो जाएगा और कुछ बेसिक से इसमें लैंग्वेज वगैरह सेटिंग्स वगैरह पूछेगा। इसी तरह आप उसको प्रोसेस फॉलो करेंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। फ़ोन ऑन होने के बाद आप देख लेते हैं दोस्तों टच की स्पीड यहाँ पर फास्ट रिस्पांस कर रहा है नहीं है, देख लेते हैं। यहाँ पर अगर टच की अगर बात करेंगे तो काफ़ी फास्ट रिस्पांस कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं नेविगेशन बार हो या आपको कुछ ऐप हो, काफ़ी स्पीड से रिस्पांस कर रहे हैं। इस वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस फोन की वीडियो क्लियरिटी और फोटो क्लियरिटी के बारे में बात करते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। इसी तरह हम अमेजिंग वीडियो बनाते रहेंगे। Thank you.